नातवास तालाब को बचाने के लिए अब महीं के शरुआत होगे आलंकि बाड की वज़ज़ से लोग वहाँ पर त्राहिमाम करते भी नज़र आ रहे हैं नातवास तालाब को बचाने के लिए इस्थानी ये लोगों ने अब मोर्चा खोला है तालाब तकरीबन पांच बीगे का है लेकिन अब पानी भरने के करण इसके फैलाओ शमता कई बीधा में फैल चुकी है जिससे आसपास के लोगों का जल जीवन अस्त वेस्त हो चुका है लोग अपने घरों को छोड़ कर दूसरी जगा शिफ्ट होगा है पानी भरने के करण लोगों के घरों में लाखों रुपाय का नुक्सान हुआ है इसानी ये लोगों का कहना है कि प्रशासन जल से जल इस मामले में राहत पुरदान करें वरना तोल उपखंट करयाले पर धरना प्रदेशन किया जाएगा तो तालाव का फैलाव हुआ है और प्रकृतिक वज़े से जिस तरह से लगतार बारीश हुई है उसकी वज़े से तालाव अपने रोडरा रूप में है जिसकी वज़े से आसपास के रहने वाले लोगों के घरों में भी पानी भर गया है तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर आप देखेंगे किस तरीके की इस्तितियां वाँ पर बनी है तो यह जो तस्वीरे हैं इस वक्त आप देखकर समझ सकते हैं कि कितनी परिशानी जेलनी पड़ रही आसपास के लोगों को उनकी मांग है कि प्रश्वासन की तरफ से जल से जल इस पूरे मामले को लेकर सर्वे कराए जाए और जो नुकसार हुआ है उसकी भरपाई की जाए है तो नातवास तालाब को लेकर यह इस्तिति बनी है देवेंद्र शर्मा हमारे सयूकी जादा जानकारी देंगे देवेंद्र है लोगों की तरफ से क्या कुछ मांगे रखी जा रही है जी बिल्गुल बताना जाओंगा यह पूरा मामला रास्तमज लेके नातवास सालाब के पास का है जो कि केज्मेंट एरिया बता जा रहा है तो यहां पर कुछ लोगों ने अपने फ्लेट भी खड़ी दे थे बिल्डर द्वारा बताया गया था कि यहां पर कोई भी ऐसा कुछ नहीं है लेकिन अब उनके घरों में भी पानी आ गया तो तमाम अपडेट हमने आपको बताया अब आपको इब बताते हैं कि बाड़ पेड़तों का जो धर्व तच्वलका है कि आपको छुनका कहना है वो भी सुना है नगरपारिकाम के कंप्लें की ये लिखित में डीयम को कलेक्टर को सभी को हमने ग्यापन भी दिया है और उन्होंने आशवासन जरूर दिया था एक दूदिन आके देखा था लेकिन उसके बादे हमने रेगूलर कॉंटेक्ट करने के कोशिश की बट किसी ने कोई क्यों करना चीए